हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और देखिए, State Health Society bihar की तरफ से वैकेंसी आई है हेल्थ डिपार्टमेंट में ही Community Health Officer की। और ये जो टोटल वैकेंसी है मैं आपको बता दूं, ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे है, परमानेंट वैकेंसी नहीं है, लेकिन बहुत सारी वैकेंसी है और इसमें सैलरी भी बहुत अच्छी है, मैं आपको बताऊं। और इसके साथ साथ एक बात और है कि इंडिया से कोई भी व्यक्ति इस फॉर्म को भर सकता है, ऐसा नहीं है कि केवल बिहार वाला ही इसमें फॉर्म भरे। तीन पेज का नोटिफिकेशन है, मैंने पूरा पढ़ रखा है, इसमें कहीं नहीं लिखा कि केवल बिहार वाला ही फॉर्म भरेगा। Community Health Officer आप बनेंगे तो आप जो है, जो आशा है, मेल हेल्थ वर्कर हैं, फीमेल हेल्थ वर्कर हैं, उनको लीड करेंगे, ठीक है। आपकी जो सैलरी होने वाली है यहाँ पर चालीस हज़ार रुपये होगी, लेकिन आपको इन हैंड बत्तीस हज़ार मिलेगी। और जो आठ हज़ार रुपये है, ठीक है, ये लिखा है आठ हज़ार रुपये कब मिलेगी, आपकी परफॉर्मेंस के बेस पर मिलेगी, ठीक है, याद रखिएगा। मतलब मिलेगी पूरी चालीस हज़ार, लेकिन उसमें आठ हज़ार रुपये जो हैं वो आपकी परफॉर्मेंस के बेस पर मिलेंगे और बत्तीस हज़ार आपको इन हैंड ऐसे मिलेंगे। वैकेंसी टोटल है चार हज़ार पाँच सौ, बहुत सारी वैकेंसी है और इन्होंने कैटेगराइज कर रखी है, एफ फॉर फीमेल है, ठीक है, और जो नॉर्मल लिखी है उसमें मेल नहीं लिखा है तो कोई भी फॉर्म भर सकता है। अनरिजर्व में कोई नहीं है, लेकिन एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास, इनकी जो अति पिछड़ा वर्ग होता है Bihar में, तो एक हज़ार तीन सौ पैंतालीस है, फीमेल इसके अंतर्गत तीन सौ इकतीस हैं, केबल बैकवर्ड में सात सौ दो और दो सौ उनसठ है। देखिए एससी में एक हज़ार दो सौ उनासी हैं और दो सौ तीस हैं, तो इस तरह से इसमें सारी वैकेंसी दे रखी है, ई डब्ल्यू एस फीमेल और इस तरह से। अब इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन मैं आपको बता दूं, आप अगर बी एस सी नर्सिंग करें हैं, चाहे आपने जी एन एम कर रखा है, इसके साथ साथ आपने आफ्टर बी एस सी नर्सिंग का कोई कोर्स कर रखा है, ठीक है, पोस्ट बी एस सी ये लिखा है, पोस्ट बेसिक बी एस सी के बाद आपने नर्सिंग का कोई कोर्स कर रखा है या केवल बी एस सी नर्सिंग किया है, इसके साथ साथ छः महीने का इंटीग्रेटेड कोर्स इससे रिलेटेड कर रखा है, ये वाला कोर्स करना अनिवार्य है, प्लस ये बी एस सी नर्सिंग के साथ, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये पूरा लिखा हुआ है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, यानी कि बी एस सी नर्सिंग वाले बच्चे इस फॉर्म को भर सकते हैं। तीन पेज का ये नोटिफिकेशन है, इसको मैं यहाँ पर आपको बता दे रही हूँ। और इसकी जो देखिए फॉर्म भरने की जो डेट स्टार्ट हो रही है वो हो रही है एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस से और तीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। और फॉर्म भरने के लिए आपको कहाँ जाना होगा, फॉर्म भरने के लिए ह्यूमन रिसोर्स एडवर्टाइजमेंट सेक्शन पे आप जाएंगे और यहाँ पर ये वाली जो वेबसाइट है ऑफिशियल वेबसाइट, इस पर जाकर इस फॉर्म को भर सकते हैं। देखिए यहाँ पर इस वेबसाइट को नोट कर लीजिए आप, तो इस पर आप जाकर फॉर्म भर सकते हैं। इसको पूरा इसमें लिखा हुआ है लेके। और इसके साथ साथ जो लोग CHO का यानी कि, अ, काम कर रहे हैं Community Health Officer का, और, अ, उन्होंने इस जो कैंडिडेट हुआ है प्रीवियसली जो पोस्ट, पोस्ट हुए हैं या उन्होंने ऐसा काम किया है इस पर, तो वो लोग भी इसमें काम कर इसको इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप दो जगह जॉब नहीं कर सकते, क्योंकि कॉन्ट्रेक्चुअल बेस, बेसिस पे है। तो आप सोचें कि हम एक जगह कर ले CHO की, दूसरी जगह भी कर ले CHO की, तो नहीं। अगर ऐसा होगा तो आपकी जो जॉब है वो हटा दी जाएगी। आपको एक ही जगह जॉब मिलेगी और Bihar में कहीं भी आपको पोस्टेड किया जा सकता है। इसमें ये सब लिखा हुआ मैं बता रही हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए फ़ीस कितनी आपको देनी है। Fees unreserved E W S, B C और ई बी सी को, मेल को 500, फीमेल को 250, एस सी एस टी देखिए Bihar का डोमिसाइल आ गया। अगर आप Bihar से बाहर के हैं तो आप माने ही नहीं जाएंगे एस सी एस टी में, जनरल में आएंगे डेफिनेटली। तो अगर आप Bihar के हैं तो ढाई ढाई सौ रुपये देने हैं। और ई अनरिजर्व ई डब्ल्यू एस और B C E B C, B C E B C जो है केवल Bihar में होता है, वैसे ज़्यादातर ओ बी सी होता है, ठीक है। तो ये सर्टिफिकेट केवल Bihar वालों का रहता है। और फीमेल और पी डब्ल्यू बी डी यानी कि फीमेल जो है कहीं की भी हो और फिजिकली वो पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी जो फिजिकली हैंडीकैप लोग होते हैं उन्हें ढाई सौ रुपये फ़ीस देनी है। तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखिएगा। और आपका जो है कट ऑफ कैसे बनेगी, तो ये कट ऑफ जो है वो आपकी एज को जोड़ा जाएगा और उसके साथ साथ आपकी क्वालिफिकेशन, डिग्री, इन सबको देखकर ये जो कट ऑफ है उसको यहाँ पर, और सर्टिफिकेट आपके जो हैं वो एक, एक जनवरी 2024 के बाद के ना हो, ये भी ध्यान रखिएगा। और कोई एग्ज़ाम नहीं होगा इसमें। इसके साथ साथ एक बात और बता दूं, इसमें मैंने देखी थी, अगर इसमें मुझे दिखती है ये चीज़, देखिए हाँ, एज, एज लिमिट जो है देखिए यहाँ पर लिखा है कि मैक्सिमम एज लिमिट लिखा है एक एक दो हज़ार चौबीस को आपकी काउंट होगी, वही बता रहे हैं सारे सर्टिफिकेट। अनरिजर्व और ई डब्ल्यू एस की बयालीस वर्ष है मैक्सिमम, उससे ज़्यादा उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अनरिजर्व फीमेल और ई डब्ल्यू एस फीमेल की पैंतालीस वर्ष है, B C E B C male और फीमेल की पैंतालीस वर्ष है, S C S T male female की सैंतालीस वर्ष है। और कम से कम एज आपकी जो है वो इक्कीस वर्ष होनी चाहिए, यानी कि इक्कीस से बयालीस, इक्कीस से पैंतालीस के बीच यहाँ पर क्राइटेरिया रखा गया है, ठीक है। और दस साल का रिलैक्सेशन किसे मिलेगा, दस साल का रिलैक्सेशन उसे मिलेगा जो कि फिजिकली हैंडीकैप्ड है, ठीक है, अपनी कैटेगरी के अनुसार। मान लीजिए अनरिजर्व में फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो वो बावन वर्ष तक फॉर्म भर सकते हैं। इस तरह से फाइव पाँच साल का उन लोगों को रिलैक्सेशन मिलेगा जो कि इस डिपार्टमेंट में काम कर चुके हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ जो है पूरा दे रखा है, ठीक है। ये यहाँ पर दे रखा है इम्पोर्टेंट नोट, ये कंप्लीट होना चाहिए आपका जो आपने अपना कोर्स कर रखा है। ऐसा नहीं है कि with the Indian nursing council और ये सब। तो इसमें यह है कि आप जो इंडियन नर्सिंग काउंसिल के तहत जो हैं वो आप रजिस्टर्ड होने चाहिए, ये भी ध्यान दिमाग में रखना है आपको, ठीक है। और आपका कोर्स पूरा होना चाहिए, आप ऐसा नहीं कि परसुइंग वाले इस फॉर्म को नहीं भर सकते। इसके साथ साथ जब आपको पोस्ट मिल जाएगी तो आपको Bihar का जो नर्सिंग काउंसिल है उसमें हर हाल में आपको नब्बे दिन के अंदर, ये पूरा लिखा है देखिए, नब्बे दिन के अंदर खुद को रजिस्ट्रेशन रजिस्टर्ड कराना होगा Bihar नर्सेज रजिस्ट्रेशन काउंसिल के तहत नब्बे दिन के अंदर। तो यहाँ पर ये सब दे रखा है। तो ये आप इस फॉर्म को भर दीजिए जो भी रिक्वायरमेंट चाहिए। फ़िलहाल ये देखिए सात मार्च 2024 का नोटिफिकेशन है और कोई भी व्यक्ति इस फॉर्म को भर सकता है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए।